एक बार एक नींद उपनगरीय पड़ोस में पीट नाम का एक शरारती पिज्जा डिलीवरी वाला था। वह अपनी चंचल हरकतों और संक्रामक हंसी के लिए जाने जाते थे, हमेशा अपने प्रसव के दौरान लोगों के दिनों को रोशन करने के तरीके खोजते थे। एक दोपहर की धूप में पीट को जॉनसन परिवार को एक बड़े पेपरोनी पिज्जा के लिए डिलीवर करने का ऑर्डर मिला। उसे नहीं पता था कि यह विशेष डिलीवरी घटनाओं की एक प्रफुल्लित करने वाली श्रृंखला की शुरुआत होगी। जैसे ही पीट जॉनसन के घर पहुंचा, वो एक शरारती विचार का विरोध नहीं कर सका जो उसके दिमाग में आया। उसने अपने सिर पर पिज्जा बॉक्स को ध्यान से संतुलित किया, ये दिखाते हुए कि यह एक टोपी है, और दरवाजे की घंटी बजाई। मिस्टर जॉनसन ने नियमित पिज्जा डिलीवरी की उम्मीद करते हुए दरवाज़ा खोला। इसके बजाय उसे पीट द्वारा बधाई दी गई, एक पिज्जा बॉक्स टोपी का दान करते हुए, कान से कान तक मुस्कराते हुए। मिस्टर जॉनसन हंसी में फूट पड़े, अपने मनोरंजन को रोक नहीं पाए। श्रीमती जॉनसन ने खिड़की खोली और चिल्लाई, पिज्जा हैट फैशन शो, कोई है? और उसके सिर पर पिज्जा बॉक्स पहनने में पीट शामिल हो गई। राहगीर रुके बिना नहीं रह सके और आनंद में शामिल हो गए, अपने पिज्जा बॉक्स टोपी पर कोशिश कर रहे थे और मूर्खतापूर्ण मुद्राएं बना रहे थे। पूरे मोहल्ले में बात तेजी से फैल गई और जल्द ही जॉनसन के घर के सामने एक छोटी सी भीड़ जमा हो गई। सभी ने पिज्जा बॉक्स टोपी पहन रखी थी और हंसी में हिस्सा ले रहे थे। ये दृश्य एक असली पिज्जा पार्टी जैसा था, जिसमें सड़कों पर गूंजती हंसी थी। Please subscribe and like our channel.